हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. आज हम बात करने वाले हैं एक मेजर स्टॉक के बारे में, टाटा स्टील। तो अगर आपको टाटा स्टील की स्टॉक मार्केट परफॉर्मेंस, कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ और फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स के बारे में जानना है तो इस वीडियो को एंड तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। टाटा स्टील, जिसे हम एक लीडिंग स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के रूप में जानते हैं, भारत की सबसे पुरानी और लार्जेस्ट स्टील कंपनीज में से एक है। कंपनी का हिस्ट्री 1907 से है और आज भी ये इंडस्ट्री में एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। टाटा स्टील का कोर बिजनेस स्टील मैन्युफैक्चरिंग है और ये ऑटोमोटिव, कंस्ट्रक्शन, इंफ्रास्ट्रक्चर और कंज्यूमर गुड्स सेक्टर्स को स्टील सप्लाई करता है। कंपनी की ग्लोबल प्रेजेंस भी है, जिसमें यूरोप और साउथ ईस्ट एशिया के मार्केट्स भी शामिल है। अब बात करते हैं टाटा स्टील के स्टॉक की परफॉर्मेंस के बारे में। टाटा स्टील का स्टॉक एनएसई और बीएसई दोनों पे लिस्टेड है। अगर आप रीसेंट ट्रेंड्स देखें तो पिछले कुछ क्वार्टर्स में स्टॉक ने अच्छी ग्रोथ दिखाई है, लेकिन स्टॉक मार्केट वॉलेटाइल होता है और इसमें फ्लक्चुएशंस देखने को मिलते हैं। फाइनेंशियल्स की बात करें तो टाटा स्टील का रेवेन्यू और प्रॉफिट मार्जिन्स काफी स्ट्रांग है। रीसेंट फाइनेंशियल रिजल्ट्स के अकॉर्डिंग कंपनी ने सिग्निफिकेंट रेवेन्यू ग्रोथ और इंप्रूव्ड प्रॉफिटेबिलिटी रिपोर्ट किया है। ये ग्रोथ मेजरली ग्लोबल डिमांड और स्ट्रॉन्ग ऑपरेशनल परफॉर्मेंस की वजह से है। आगे देखते हैं टाटा स्टील के फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स। कंपनी का फोकस अब डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन और सस्टेनेबिलिटी इनिशिएटिव्स पे भी है। टाटा स्टील ने काफी इन्वेस्टमेंट्स किए हैं ग्रीन टेक्नोलॉजीज और प्रोसेस इंप्रूवमेंट्स में, जो फ्यूचर ग्रोथ को ड्राइव करेंगे। तो दोस्तों, टाटा स्टील एक स्ट्रॉन्ग कंपनी है जो अपने रोबस्ट फाइनेंशियल परफॉर्मेंस और ग्रोथ स्ट्रैटेजीज के थ्रू मार्केट में अपनी पोजीशन को मेंटेन कर रही है। लेकिन स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट से पहले हमेशा अपना रिसर्च और फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट जरूर करें। अगर आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट्स में अपने थॉट्स जरूर शेयर करें और अगर आपको किसी और स्टॉक पर वीडियो चाहिए तो वो भी बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद और हैप्पी इन्वेस्टिंग। Fuck you.